Good evening friends, welcome to koundal views YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू अपडेट में, जिसमें हम बात करने वाले हैं C S I R National Metallurgical Laboratory की तरफ से निकाली गई अपडेट के बारे में। नेशनल मेटलर्जिकल लेबोरेटरी की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है वेरियस वैकेंसीज के लिए। यहाँ पे जो वैकेंसीज निकाली गई हैं डायरेक्ट आपका इंटरव्यू रहेगा, कोई भी आपकी एप्लीकेशन फीस नहीं रहने वाली है। उसके अलावा इजी प्रोसेस रहेगा फॉर्म को अप्लाई करने का। एंड यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, सारा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। बात करें ऑफिशियल नोटिस की, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये C S I R National Metallurgical Laboratory Council of Scientific and Industrial Research Jamshedpur की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जिसका कि एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप इसको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में, तो ऑनलाइन आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, उसके बेसिस पे आपकी ये वैकेंसीज रहने वाली हैं। एंड यहाँ पे प्योरली कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपकी वैकेंसीज रहेंगी, टेम्परेरी तौर पर आपको यहाँ पे जो वो रखा जाएगा। जो भी यहाँ पे स्टाफ रहेगा वो प्रोजेक्ट स्टाफ यहाँ पे रहेगा डिफरेंट यहाँ पे प्रोजेक्ट्स के लिए, जहाँ पे आपके प्रोजेक्ट नंबर आपको दिए गए हैं, पोस्ट कोड आपको यहाँ पे दिए गया है, पोजीशन का लेवल आपको यहाँ पे दिए गए हैं, नंबर ऑफ पोजीशंस कितनी रहने वाली हैं वो यहाँ पे दी गई हैं। उसके अलावा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है। उसके अलावा जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस रहने वाली हैं यहाँ पे आपको दी गई हैं, प्रोजेक्ट नेम क्या रहेगा वो आपको यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट नंबर आपको यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की पोस्ट रहेगी। तीन यहाँ पे टोटल पोस्ट रखी गई हैं। M S C environmental science and chemistry आपकी यहाँ पे होनी चाहिए। उसके अलावा अगर आपने बीटेक कर रखी है केमिकल मेट्रोलॉजी में, उसके अलावा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल एक्सपीरियंस अगर आपके पास है हाइड्रो में, पायरो में, इलेक्ट्रोमेट्रोलॉजी में, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट नेम आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। नेक्स्ट बात करें आपकी यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट की, जो कि प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की रहेगी, जो कि आपका डिफरेंट यहाँ पे प्रोजेक्ट रहने वाला है। डी एस टी आपका प्रोजेक्ट रहेगा, टू आपकी यहाँ पे वैकेंसीज रहेंगी। M S C environmental science chemistry अगर आपका बीटेक अगर आपने कर रखा है इन डिसिप्लिन से, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट एसोसिएट टू की रहेगी, वन पोस्ट यहाँ पे आपको दी गई है। उसके अलावा बीटेक आपकी यहाँ पे मेट्रोलॉजिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अगर आपने कर रखी है फिर टू ईयर एक्सपीरियंस के साथ में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे आपका desirable qualification mechanical behaviour of materials का आपको यहाँ पे होना चाहिए। उसके अलावा बात करें नेक्स्ट प्रोजेक्ट की, प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की, यहाँ पे थ्री इयर्स का डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अगर आपने कर रखा है तो आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए वन वैकेंसी रखी गई है। और यहाँ पे बीटेक बैचलर इंजीनियरिंग अगर आपने कर रखी है मेट्रोलॉजिकल इंजीनियरिंग में, मटेरियल इंजीनियरिंग में, उसके अलावा यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं मटेरियल्स इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे अभिलाष प्रोजेक्ट के लिए, यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट एसोसिएट वन प्रोजेक्ट आपका जे आर एफ की पोस्ट रखी गई है, टू यहाँ पे वैकेंसीज रखी गई हैं, जिसमें बीटेक आपकी यहाँ पे होनी चाहिए मेट्रोलॉजी में, उसके अलावा मटेरियल इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट एसोसिएट वन रहेगा प्रोजेक्ट जे आर एफ के लिए टू वैकेंसीज रखी गई हैं, बीटेक आपकी यहाँ पे होनी चाहिए, एम एस सी अगर आपने कर रखी है इन्हीं डिसिप्लिन से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे अभिलाष प्रोजेक्ट आपका यहाँ पे नीति आयोग प्रोजेक्ट यहाँ पे चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की चार पोस्ट रखी गई है, प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वन पोस्ट रखी गई है, जिसमें कि आपकी बी एस सी केमिस्ट्री यहाँ पे मांगी गई है प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए। उसके अलावा बीटेक आपकी यहाँ पे मांगी गई है, जो कि आपका यहाँ पे फोर पोस्ट रखी गई है प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की। एम एस सी अगर आपने कर रखी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन जो आपका नेक्स्ट पोस्ट रहेगा उसमें आपका एम एस सी इन्वायरमेंटल साइंस आपका एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट आपका प्रोजेक्ट एसोसिएट टू रहेगा, जिसमें कि आपका वन पोस्ट रखा गया है, उसमें आपका टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए मेट्रोलॉजी आपकी बीटेक के साथ में। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें प्रोजेक्ट असिस्टेंट की, बी एस सी केमिस्ट्री यहाँ पे एलिजिबल होंगे प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की, जिसमें कि आपका यहाँ पे आप जरूर से ध्यान रखें जो भी आपका पोस्ट कोड है अलग से पोस्ट कोड के लिए यहाँ पे पोस्ट सेम रहने वाली है, बट यहाँ पे जो यहाँ के पोस्ट कोड हैं वो आपके सारे प्रोजेक्ट नंबर जो है वो आपके अलग से रहने वाले हैं। इसमें क्वालिफिकेशंस का भी डिफरेंस है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्रोजेक्ट आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट की यहाँ पे पोस्ट रखी गई है, इसकी आपका बी एस सी केमिस्ट्री है। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की यहाँ पे एम एस सी मांगी गई है और प्रोजेक्ट एसोसिएट वन में यहाँ पे भी आपकी एम एस सी मांगी गई है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट एसोसिएट टू, जिसमें कि एम एस सी आपकी प्लस टू इयर्स एक्सपीरियंस के साथ में मांगी गई है। उसके अलावा साइंटिस्ट आपका यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की वन पोस्ट रहेगी, बी सी ए और बीटेक आपकी यहाँ पे एलिजिबल होंगे। उसके अलावा project J R F project associate one की टू पोस्ट रखी गई हैं, बीटेक उसके अलावा एम एस सी अगर आपने कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन के लिए बी एस सी केमिस्ट्री, उसके अलावा प्रोजेक्ट असिस्टेंट टू के लिए टू पोस्ट रखी गई हैं, जिसमें कि आपका यहाँ पे बी एस सी केमिस्ट्री आपकी मांगी गई है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे जो कि प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की पोस्ट रहेगी एम एस सी इन्वायरमेंटल साइंस में। नेक्स्ट बात करें प्रोजेक्ट असिस्टेंट की टू पोस्ट रहेंगी बी एस सी केमिस्ट्री। उसके अलावा यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की बी टेक आपकी केमिकल इंजीनियरिंग में होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करें प्रोजेक्ट एसोसिएट टू की, जिसमें कि एम एस सी आपकी होनी चाहिए केमिस्ट्री में, जो कि टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी आपका यहाँ पे रिक्वायर दिए गए हैं। Project assistant one, project associate आपका वन रहेगा, साइंटिस्ट आपका एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट टू रहेगा, जिसमें कि फोर आपकी यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए वैकेंसी रखी गई हैं। डिप्लोमा भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। उसके अलावा ग्लास ब्लोइंग में बी एस सी वाले अप्लाई कर सकते हैं, एम एस सी वाले प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बीटेक वाले भी कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें बैचलर डिग्री आपने किसी भी एनी डिसिप्लिन से कर रखी है, साइंटिस्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर सॉरी यहाँ पे असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो यहाँ पे एक्सपीरियंस दिए गया है ये डिजायरेबल दिए गए हैं, एसेंशियल नहीं दिए गए हैं। अगर किसी के पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट जो पोस्ट रहेगी प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की रहेगी बी एस सी केमिस्ट्री के साथ में।
प्रोजेक्ट एसोसिएट वन की एम एस सी अगर आपने कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं, बीटेक आपने कर रखी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट असिस्टेंट की बी एस सी केमिस्ट्री मांगी गई है। प्रोजेक्ट एसोसिएट में एम एस सी केमिस्ट्री आपकी मांगी गई है। उसके अलावा प्रोजेक्ट असिस्टेंट की यहाँ पे B S C chemistry, senior project associate के लिए यहाँ पे पी एच डी आपकी मांगी गई है केमिस्ट्री में, इन्वायरमेंटल साइंस में, उसके अलावा यहाँ पे मटेरियल साइंस में। उसके अलावा बात करें प्रोजेक्ट आपका कोऑर्डिनेटर टू की, जिसमें कि मास्टर डिग्री आपकी मैकेनिकल में मांगी गई है। उसके अलावा प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए यहाँ पे बीटेक आपकी मांगी गई है टू ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। साइंटिस्ट आपका यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए, फील्ड वर्कर के लिए बी एस सी मांगी गई है। उसके अलावा प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए यहाँ पर आपकी एमटेक मांगी गई है थ्री ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। फील्ड वर्कर के लिए ग्रेजुएट अगर आप किसी भी डिसिप्लिन में हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें प्रोजेक्ट एसोसिएट टू की, जिसमें मास्टर डिग्री आपकी यहाँ पे होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करें प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की, बी एस सी वाले अप्लाई कर सकते हैं कंप्यूटर में, उसके अलावा I T में कर रखी है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन की यहाँ पे three year diploma mechanical engineering का मांगा गया है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट वन के लिए थ्री ईयर डिप्लोमा मेट्रोलॉजी में आपका एंड बी एस सी अगर आपने कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा प्रोजेक्ट एसोसिएट टू की बात करें, बीटेक आपने कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं टू ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। प्रोजेक्ट असिस्टेंट की बात करें यहाँ पे बी एस सी केमिस्ट्री आपकी फिजिक्स, उसके अलावा मैथमेटिक्स में अगर कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट एसोसिएट टू की बात करें जिसमें कि एम एस सी आपकी केमिस्ट्री में होनी चाहिए टू ईयर एक्सपीरियंस के साथ में। तो ये सारी जो भी क्वालिफिकेशन यहाँ पे बताई गई हैं वो आप यहाँ पे ध्यान से पढ़ सकते हैं। इसका सारा पी डी एफ आपको मेरे Telegram group G K Y Dinesh sir पे मिल जाएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, डायरेक्टली आप वहां से जाके पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। सारा यहाँ पे डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने जल्दी जल्दी में आपको सारा यहाँ पे बताया है, तो आप इसका डिटेल में पढ़ सकते हैं। जो भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन रहने वाली हैं अपने यहाँ पे पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग देख लें, जो भी आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे रहने वाला है। उसके अलावा जो यहाँ पे scientist, administrative assistant, field worker की सैलरी रहेगी eighteen thousand plus H R A रहेगा, जिसमें कि फिफ्टी एज दी गई है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट के लिए twenty thousand plus H R A रहेगा, मैक्सिमम एज फिफ्टी रहेगी। प्रोजेक्ट एसोसिएट वन के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर थर्टी वन थाउजेंड तक रहेगा, प्लस एच आर ए आपको दिया जाएगा। जो थर्टी वन थाउजेंड रहेगा वो गेट वालों के लिए रहेगा जिन्होंने गेट क्वालिफाई किया है। थर्टी फाइव यहाँ पे मैक्सिमम एज रहेगी। प्रोजेक्ट एसोसिएट टू के लिए यहाँ पे ट्वेंटी एट थाउजेंड रहेंगे plus H R A and thirty five thousand जो गेट क्लियर कर चुके हैं उनके लिए रहेगा। थर्टी फाइव यहाँ पे मैक्सिमम एज रखी गई है। सीनियर प्रोजेक्ट एसोसिएट के लिए forty two thousand plus H R A रहेगा, फोर्टी एज रहेगी। प्रोजेक्ट असिस्टेंट साइंटिस्ट वन के लिए fifty six thousand plus H R A, project scientist two के लिए sixty seven thousand plus H R A रहेगा। प्रोजेक्ट जे आर एफ के लिए thirty one thousand plus J आपका यहाँ पे एच आर ए रहेगा। मैक्सिमम एज आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे प्रोजेक्ट आपका कोऑर्डिनेटर के लिए थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी यहाँ पे दी जाएगी। तो ये सारी यहाँ पे मैंने आपको यहाँ पे सैलरीज बता दी हैं, जो भी यहाँ पे सैलरीज रहेंगी। उसके अलावा जो यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दी जाएगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करें डेट एंड टाइम जो आपको इंटरव्यू का वो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा ईमेल के थ्रू, इंटरव्यू के थ्रू आपकी जो भी यहाँ पे सिलेक्शन दी जाएगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं हिंदी में भी यूज़ कर सकते हैं आप, जो कि आपका इंटरव्यू के टाइम में आप हिंदी में भी कन्वर्सेशन कर सकते हैं।
आपका यहाँ पे कंपलसरी नहीं दिया गया है इंग्लिश में, हिंदी में भी आप कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें जो भी आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का टाइम रहेगा, स्टार्टिंग डेट आपकी यहाँ पे ग्यारह नौ दो हज़ार इक्कीस रहेगी एंड इक्कीस नौ दो हज़ार इक्कीस आपकी यहाँ पे क्लोजिंग डेट रहेगी छः पी एम तक। तो यहाँ पे आपकी कोई भी जो वो एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी आपकी एप्लीकेशन फीस नहीं दी गई है। उसके अलावा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लिंक इसका दिया गया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, डायरेक्टली जाके वहाँ से भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करने के लिए आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। सारी डिटेल आपको यहाँ पे दी गई हैं, जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स रहने वाली थी वो मैंने सारी आपको बता दी हैं। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी आपके लिए यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.